Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे अनुपात वाले प्रश्नों की और उन्हीं प्रश्नों की बात करेंगे जो एग्जाम में पूछे गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन है आपका, दो संख्याएं दो अनुपात तीन के अनुपात में हैं, यदि उनका योगफल 125 है तो संख्याएं ज्ञात करो। दो संख्याएं हैं, वो संख्याएं कौन कौन सी हैं वो हमें पता करनी है। ये क्वेश्चन SSC 2016 में दोस्तों पूछा गया था और बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आपके पास कोई दो संख्याएं दोस्तों, ये पहली संख्या हो गई और ये हो गई दूसरी संख्या, इनका अनुपात आपको दे रखा है दो अनुपात तीन, ये आपको अनुपात दे रखा है, लेकिन संख्या नहीं पता कौन सी है, इन चार में से कोई दो संख्याएं होंगी, ठीक है। इनका योग दे रखा है 125। योग दोस्तों जब आपको दिया जाए तो आप क्या करते हैं, अनुपातों का भी योग करते हैं। अगर अंतर दिया जाए तो अनुपातों का भी अंतर करते हैं। अगर गुणनफल दिया जाए तो अनुपातों का गुणा करते हैं। अगर एलसीएम दिया जाता है तो अनुपातों का भी एलसीएम लेते हैं। समझ में आई बात? फिर क्या करते हैं, डिवाइड दे देते हैं। योग दे रखा है तो अनुपातों का योग करके डिवाइड दे दो, अंतर दे रखा है अनुपातों का अंतर करके डिवाइड दे दो, गुणनफल दे रखा है तो अनुपातों का गुणा करके डिवाइड दे दो, एलसीएम दे रखा है तो अनुपातों का एलसीएम करके डिवाइड दे दो। तो इनका योग करेंगे, दो और तीन कितना हो जाएगा पाँच, पाँच से दे दो इसमें डिवाइड, कितनी बारी जाएगा, ये चला जाएगा पच्चीस बारी। क्लियर है? अब 25 का मल्टीप्लाई पहले वाले अनुपात में कर दो, दूसरे में भी कर दो, संख्याएं आपको पता चल जाएंगी। 25 दूनी कितना हो जाएगा दोस्तों 50, 25 से कितना हो जाएगा दोस्तों 75। तो वो दोनों संख्या हमें ज्ञात करने के लिए कह रहा था, तो वो दोनों संख्या कौन सी है, 50 और 75 हैं। किस ऑप्शन में है, पहले ही ऑप्शन में है। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों आपके क्वेश्चन का सही आंसर। क्लियर हुई बात? तो इस तरीके से इस प्रश्न को आप बहुत ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर है? अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, दो संख्याओं के योगफल और उनके अंतर का अनुपात पाँच अनुपात एक है, बड़ी संख्या और छोटी संख्या के बीच अनुपात क्या होगा, ये पूछ रहा है। SSC 2011 में दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया था। क्लियर है? आपको क्या है, दो संख्याएं कोई सी भी, और जो भी दो संख्या है उनका योग कितना है दोस्तों, योग और उनके अंतर का अनुपात दे रखा है, योग और अंतर। तो पहली संख्या होगी दोस्तों आपकी योग और दूसरी संख्या होगी आपकी अंतर, ठीक है। इनका अनुपात दे रखा है, योग का अनुपात दे रखा है दोस्तों पाँच अनुपात अंतर का कितना दे रखा है, अनुपात एक दे रखा है। अगर उन्हें हम जोड़ेंगे तो योग आना चाहिए पाँच, अगर दोनों संख्याओं का अंतर करेंगे तो अंतर आना चाहिए एक। तो ऐसे क्वेश्चन को क्या करते हैं दोस्तों, गो थ्रू ऑप्शन हम सॉल्व करते हैं ऑप्शन से। पहला ऑप्शन ले लेते हैं, दो और तीन को जोड़ेंगे पाँच हो जाएगा, तो योग आपका पाँच दे रखा है, बिल्कुल सही है। दो का और तीन का अंतर करेंगे तो अंतर एक आ जाएगा, बिल्कुल सही है। लेकिन यहाँ पर योग पहले है, अंतर बाद में है, तो दो में से आप तीन को घटाएंगे तो माइनस का एक आएगा, लेकिन यहाँ पर प्लस का एक है तो ये गलत हो जाएगा ना।
ठीक है, जो पहले वाला अनुपात है वो योग का है तो योग हो गया दो, अंतर हो गया तीन, तो दो में से तीन को घटाएंगे तो माइनस का एक आएगा, इसलिए ये गलत हो गया। दूसरा ले लेते हैं, तीन और दो को जोड़ेंगे पाँच, योग आ गया पाँच, दोनों का अंतर करेंगे एक आना चाहिए, अंतर एक आ गया। तीन में से दो को घटा दीजिए तो प्लस का एक आएगा जो कि यहाँ पर दे रखा है, यही ऑप्शन हो जाएगा आपका सही आंसर। एक और पाँच का योग छः आएगा, हमारा पाँच आना चाहिए, ये भी गलत हो गया। यहाँ भी छः आएगा तो ये भी गलत हो गया। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आपको बहुत ही अच्छे तरीके से दोस्तों समझ में आ गया होगा। क्लियर है? अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, दो संख्याओं का अनुपात चार अनुपात सात है तथा उनका योग तेरह सौ इकतीस है, तो छोटी संख्या ज्ञात करो। RPF 2015 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। देखिए दो संख्याएं, तो ये पहली संख्या होगी आपकी, ये दूसरी संख्या होगी। क्लियर है? दोनों संख्याओं का अनुपात दे रखा है चार अनुपात सात, कितना? चार अनुपात सात, ये इनका अनुपात दे रखा है। और आपको योग कितना दे रखा है? तेरह सौ इकतीस योग दे रखा है दोस्तों तेरह सौ इकतीस। तो मैंने आपको क्या बताया, जब योग दिया जाए तो अनुपातों का योग करके डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। अंतर दिया जाए अनुपातों का अंतर करके डिवाइड कर दो, गुणनफल दिया जाए अनुपातों का गुणा करके डिवाइड कर दो, एलसीएम दिया जाए अनुपातों का एलसीएम करके डिवाइड कर दो, यही करना है आपको। तो योग दिया गया तो अनुपातों का योग कर लो, चार सात कितना हो जाएगा ग्यारह, तो ग्यारह से दे दो दोस्तों इसमें डिवाइड, कितनी बारी जाएगा ग्यारह एकम ग्यारह, दो बचेगा कितना तेईस, ग्यारह दूने का बाईस, एक बचा ग्यारह हो जाएगा ग्यारह एकम ग्यारह, एक सौ इक्कीस बार में कट गया, ठीक है। आपसे क्या पूछ रहा है, छोटी संख्या ज्ञात करो, जो अनुपात में छोटा होगा वही छोटी संख्या होगी। अनुपात में छोटा चार है तो चार से मल्टीप्लाई कर दो एक सौ इक्कीस का, कितना हो जाएगा चार एकम चार हो जाएगा, यहाँ पर चार एकम चार, चार दूने का आठ और चार एकम चार, तो चार सौ चौरासी हो गया। एक सौ इक्कीस का मल्टीप्लाई चार से कर दो, चार सौ चौरासी आ जाएगा। किस ऑप्शन में है दोस्तों, बी ऑप्शन में आपका चार सौ चौरासी दे रखा है, यही हो जाएगा आपके क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर। क्लियर है? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ रहा होगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक स्कूल में लड़का और लड़की की संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात दो है, लड़कों की संख्या लड़की से 500 ज़्यादा है, लड़कियों की संख्या कितनी है, ये पूछ रहा है दोस्तों इस क्वेश्चन में, ठीक है। कौन कौन दे रखा है, लड़का और लड़की। पहले लड़का दे रखा है तो पहले लड़का लिखेंगे मतलब बॉय, बाद में लड़की दे रखा है तो बाद में लड़की लिख लेंगे मतलब गर्ल लिख लेते हैं। और इनका अनुपात कितना दे रखा है, तीन अनुपात दो, तो तीन अनुपात दो दे रखा है, हमने इनका अनुपात लिख लिया। क्या कह रहा क्वेश्चन में, लड़कों की संख्या लड़की से 500 ज़्यादा है। क्लियर है, जो लड़कों की संख्या है लड़की से कितना ज़्यादा है, 500 ज़्यादा है। तो आप अनुपात में चेक कीजिए लड़कों की संख्या कितना ज़्यादा है लड़की से, अनुपात में तो दोस्तों एक ज़्यादा है। क्लियर है? लड़कों की संख्या लड़की से 500 ज़्यादा है। क्लियर है? अनुपात में कितनी ज़्यादा है लड़के की संख्या? अनुपात में एक ज़्यादा है। अनुपात में एक ज़्यादा है, संख्या में कितना ज़्यादा है? 500, तो एक बराबर 500 हो जाएगा। क्लियर है? एक बराबर कितना हो जाएगा? 500। आपसे पूछ रहा है लड़कियों की संख्या कितनी है, जब एक बराबर 500 है और लड़की का अनुपात कितना है 2, तो जब एक बराबर 500 तो दो बराबर कितना? 1000 हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? तो लड़कियों की संख्या कितनी है दोस्तों? 1000 है। क्लियर है? समझ में आ गई बात? कौन सा ऑप्शन? सी ऑप्शन हो जाएगा आपके इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर। अगर लड़के का पूछा जाता तो एक बराबर 500 तो तीन बराबर कितना हो जाएगा? 1500 हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? आप चेक कर लीजिए। लड़कों की संख्या लड़की से 500 ज़्यादा है तो यहाँ पर आप चेक करेंगे ये 1000 है, ये 1500, 500 ज़्यादा है कि नहीं है? क्लियर है? उम्मीद करता हूँ सभी को बहुत अच्छे तरीके से दोस्तों क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, दो ट्रेनें 35 किलोमीटर पर घंटा और 50 किलोमीटर पर घंटा की चाल से समान दिशा में चल रही हैं। धीमी चाल वाली ट्रेन में बैठा एक व्यक्ति तेज गति वाली ट्रेन को 12 सेकंड में पार करता है। तेज चाल वाली ट्रेन की लंबाई मीटर में पूछ रहा है कितनी है। क्लियर है दोस्तों? देखिए आपकी दो ट्रेन है और ट्रेन कैसी चल रही है? समान दिशा में। दो ट्रेन है दोस्तों, मतलब पहली ट्रेन अगर इस दिशा में चल रही है तो दूसरी ट्रेन भी इसी दिशा में, क्योंकि समान दिशा में चल रही है दोस्तों। जब समान दिशा में चल रही होती हैं तो क्या करते हैं, चालों का अंतर कर लेते हैं। पहली ट्रेन की चाल कितनी है दोस्तों? 35 की है और दूसरी की चाल कितनी है? 50 की है। क्लियर है? दोनों का क्या कर लेंगे? अंतर। जब समान दिशा में चलती है तो क्या कर लेते हैं? अंतर। तो 50 35 का अंतर कितना आएगा? 15 किलोमीटर पर घंटा आएगा कि नहीं आएगा? 15 किलोमीटर पर घंटा। अब यहां पर देखिए ये घंटे में है, क्लियर है, ये किलोमीटर में है और आपसे किस में पूछ रहा है? मीटर में पूछ रहा है। अगर किलोमीटर में पूछता तो हम इसे चेंज नहीं करते, लेकिन मीटर में पूछ रहा है तो किलोमीटर को हम क्या करेंगे? मीटर में चेंज करेंगे। तो 15 किलोमीटर है, इसे हम मीटर में चेंज करेंगे तो मीटर में छोटी यूनिट में जाएंगे। देखिए किलोमीटर से हम किस में चेंज कर रहे हैं? मीटर में। तो बड़ी यूनिट से छोटी में चेंज कर रहे हैं, जिसमें चेंज करते हैं वो संख्या ऊपर आती है, मतलब 5 और बट्टे में कितना? 18। पाँच बट्टे अठारह में क्या होता है, जब आप बड़ी यूनिट से छोटी में जा रहे हैं तो 18 और 5 में छोटी संख्या 5 है तो 5 ऊपर आएगी, छोटी से बड़ी में जाते तो 18 ऊपर आता बड़ी संख्या। क्लियर हुई दोस्तों बात? अब देखिए इसी को सॉल्व करिए, ये कट जाएगा तीन पच्चीस पंद्रह, तीन छिंग अठारह, छः बार जाएगा दोस्तों तीन छिंग अठारह। यहाँ पर करिए मल्टीप्लाई, पचम पच्चीस हो जाएगा दोस्तों ये। क्लियर है? पचम पच्चीस बटे में कितना? छः आ जाएगा।
ठीक है, अब यहाँ पर देखिए ये पच्चीस बट्टे छः निकल के आ गई दोस्तों इसकी चाल, ठीक है, पच्चीस बट्टे छः निकल के आ गई। यहाँ पर क्या कह रहा है, बारह सेकंड में पार करती है, समय दे रखा है तो समय से क्या कर देंगे दोस्तों, आप मल्टीप्लाई कर देंगे, बस आ गया आंसर। छः से काट दो बारह को दो बार में, पचास दूनी कितना हो जाएगा पचास, तो कितना हो जाएगा ये पचास मीटर की क्या है दोस्तों लंबाई है। सी ऑप्शन हो जाएगा आपके क्वेश्चन का सही आंसर। क्लियर दोस्तों, बात समझ में आई है। आपने क्या किया है, पंद्रह किलोमीटर पर घंटे को आपने किस में चेंज कर लिया है, मीटर में चेंज कर लिया, तो कितना मीटर निकल के आया, पच्चीस बट्टे छः निकल के आया। समय दे रखा है दोस्तों आपको यहाँ पर सेकंड में बारह सेकंड, तो बारह से यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दीजिए, बस पचास मीटर आ गया आपके क्वेश्चन का सही आंसर। मैं उम्मीद करता हूँ जितने भी क्वेश्चन कराए हैं सभी आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।